दोस्तों हमारा यूटूब चानल का आपको स्वागत है तो आप यहां पर देख सकता है floating menus बोले तो यहां पर आप देख सकता है हम उपर आप देख सकता है कि home subject register login यहां पर भी देख सकता है home subject register login तो अगर आपको आपका menus ऐसा scroll होना नए तो ऐसा आपको रास on-page scrolling होना भूले तो अब इसमें एक सिर्फ एक plugin इंस्टल करने का जरूरत है एक मेंड़ आपको इंस्टल plugins यहां पर देख सकता है sorry यहां पर code flavors floating menu यह plugin अब इंस्टल करना है अगर आइस आपको आइसा floating menus देखना आपको यह customize भी कर सकता है इसका कोई tension नहीं है अब पर custom colors दे सकता है custom दे सकता है custom font भी दे सकता है इसमें इंस्टल करने के बाद यहां पर अब इंस्टल करने के बाद menu में जाए appearance menus अब देख सकता है अब राइट में दिखाना नहीं तो left में दिखाना आपका मर्जी है मैं तो right में दिखा है था website में राइट साइड में आप लेट में अपका distance या height और width इसका अगर यह उपर दिखाना है तो आपको 100 देना होगा नीचे और नीचे होना तो 600-700 ऐसा दे सकता है यह इसका position नीचे होना बलतो 600-700 दे सकता है अगर उपर होना तो 100-250 ऐसा दे सकता है तो आपको मेन्यू title दे सकता है मगर इसका जरूरत नहीं है क्योंकि आपको हम तोड़ा glitchy हो सकता है सिर्फ ऐसा दिखता बहुत अच्छा है इसको title देना को जरूरत कुछ नहीं है सेव सेटिंग्स देखिए सेटिंग्स दीने के बाद और एक option क्लिक करना होगा मैं आपको बताता हूँ फर एक्जांपल अप्यरेंस में अब dashboard में क्लिक करिए यहां पर भी है menus बट नया लोगों को तोड़ा confused होता इसलिए मैं पहले से बता रहा हूँ appearance में जाए मेन्यूस में क्लिक करिए मेन्यूस क्लिक राइट उपन न्यू टैब मेन्यूस हो गया अब अगर ओग कोट फ्लेवर मेन्यूस इंस्टल किया तो आप यहां पर देख सकते हैं कोट फ्लेवर फ्लोटिंग मेन्यूस यहां पर आपको बॉक्स हैलेट करना होगा हैलेट गया से मेन्यूस तो जब आप यहां पर जब अगर आप यहां पर यहां पर क्लिक किया तो आप यह नज दे सकते हैं तो आप यहां पे क्लिक करके सेव कर देजिए आपको इसा मेन्यों आज जाएगा वेबसाइट के ऊपर तो हमारे वीडियो देखने के बहुत धन्यवाद है दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कर देजिए और एक अच्छा वीडियो के साथ आपके सामने आता हूँ थैंक्यू वेरी मुच्छ